कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं AIIMS BSc NURSING 2024 and AIIMS paramedical 2024। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, जितने भी पेरेंट्स या स्टूडेंट्स देख रहे हैं इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, हर एक टॉपिक हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगा for BSc nursing and paramedical के बारे में। इस वीडियो हम क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं, इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे AIIMS BSc NURSING का APPLICATION FORM, उसके बाद में एग्जाम डेट, उसके साथ ही साथ APPLICATION FORM FEES कब आता है, कैसे आप APPLICATION FORM फिल करोगे, कितने स्टेप्स में कंप्लीट होता है। साथ ही साथ यदि आप स्टेट एग्जाम देते हो या आप एम्स दोनों एग्जाम देते हो तो किस कोर्स को करने में सबसे कम फीस लगता है। ठीक है, यहाँ पे हम डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको देंगे कि आपका हॉस्टल फीस कितना होगा और आपका एम्स का जितना भी चार साल का डिग्री कोर्स है उसमें आपका कितना पेमेंट, कितना फीस है वो लगने वाला है, जिससे आपको अभी क्लियर हो जाए कि आपको स्टेट एग्जाम देना चाहिए या आपको AIIMS BSc NURSING के थ्रू एडमिशन लेना चाहिए। ठीक है, दोनों में आपको दोनों में सारा डिफरेंस हम बताने वाले हैं। साथ ही साथ किस तरह से आपका APPLICATION FORM कंप्लीट होगा, पेमेंट प्रोसेस कौन सी ऑफिशियल वेबसाइट पे होगा, उसके साथ ही साथ counselling process, admission process, documents upload किस ऑफिशियल वेबसाइट पे होने वाला है, सारी अपडेट्स आपको हमारे इसी चैनल पे इसी वीडियो पे मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और एंजॉय कीजिए। जो भी डाउट हो, जो भी कंफ्यूजन है वो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो, सभी स्टूडेंट्स के रिप्लाई दिए जाएंगे। ओके, तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक है कि एम्स का APPLICATION FORM कौन सी ऑफिशियल वेबसाइट पे आता है, आपको कैसे पता लगेगा। तो चलिए सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है, कहीं भी आपको सर्च नहीं करना है, गूगल पे आपको जाना है। गूगल पे जाने के बाद ओके, यहाँ पे आपको सिर्फ एम्स सर्च करना है। ओके, क्या सर्च करना है? एम्स सर्च करना है। जैसे आप एम्स सर्च करोगे तो इस तरह से आपका एक ऑफिशियल लिंक मिलेगा आपको यहाँ पे। ठीक है, इस पे आपको जस्ट क्लिक कर लेना है, जस्ट क्लिक करिए। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से यहाँ पे एम्स, ठीक है, दो तरीके के ऑफिशियल वेबसाइट दिखाई देंगी, एक इस तरह का दिखाई देगा, एक आपको इस तरह का दिखाई देगा, जहाँ पे आएगा AIIMS exam dot A C dot in. इस ऑफिशियल वेबसाइट का यहाँ पे नाम देख सकते हैं, AIIMS exam dot A C dot in. इस पे आपको जस्ट क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक ऑफिशियल वेबसाइट इस तरह से ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। आप इसके देख सकते हो यहाँ पे इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट सारा चीज़ यहाँ पे मेंशन होगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन होंगी। ओके, तो जब भी आपका APPLICATION FORM रिलीज होगा तो यहीं पर इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका अपडेट आएगा। यहाँ पे जो नोटिस बोर्ड लगा हुआ है, जहाँ यहाँ न्यू दिखाई दे रहा है, तो इसी पे आपका APPLICATION FORM के बारे में दिया होगा कि APPLICATION FORM की जो डेट है, basic registration and final registration की जो डेट है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन होंगी। हालांकि लास्ट ईयर को देखें तो अभी तक आपका APPLICATION FORM रिलीज होना चाहिए था, लेकिन आप सभी को पता है कि कुछ न्यू कॉलेज सीट इंक्रीज होने की वजह से अभी अब तक आपका APPLICATION FORM नहीं आया। हो सकता है कि मार्च के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आपको यहाँ पे BSc NURSING and PARAMEDICAL का APPLICATION FORM की अपडेट्स देखने को मिल जाए। आपको सिर्फ एक ही ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है सर्च करना है, वो मैंने बता दिया है, AIIMS exam dot A C dot in. Okay, ये आप चैनल पे भी सब्सक्राइब रहेंगे तो सारी अपडेट आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे एप्लीकेशन, आपको पता लग गया कि कहाँ पे, उसके साथ ही साथ कहाँ पे आपका APPLICATION FORM फिल होगा। तो अकेडमिक कोर्सेज पे आपको जाना है। कहाँ जाना है? अकेडमिक अकेडमिक कोर्सेज पे आपको जाना है। ओके, जस्ट आप अकेडमिक कोर्सेज पे क्लिक करेंगे, जैसे इस पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बीएससी नर्सिंग एंड पैरामेडिकल के लिए एक अलग से वेबसाइट लिंक है वो मिलेगा। यदि आप बीएससी नर्सिंग का करना चाहते हो तो बीएससी ऑनर्स पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वो नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन की सारी अपडेट्स आपको मिल जाएगी। जितने भी नोटिफिकेशन होंगे वो सारे यहाँ पे आपको दिखाई देने लग जाएंगे। ओके, ये लास्ट ईयर के हैं हालांकि। ओके, यहाँ पे प्रोसेस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ लॉगिन आईडी और उसके साथ ही साथ बेसिक रजिस्ट्रेशन करने के लिए सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, तो देखो यहाँ पे यूजी लेवल के लिए बेसिक रजिस्ट्रेशन सारा चीज़ आपको यहाँ पे दिया होगा और उसके बाद ही फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे लिंक आ जाएगा। उसकी हम बताएंगे आपको किस किस तरह से स्टेप्स कंप्लीट होते हैं, वो सारी चीज़ें आपको बताने वाले हैं। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। तो ये चीज़ आपको समझ में आ चुका है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे बेसिक रजिस्ट्रेशन और फाइनल रजिस्ट्रेशन इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे होगा। और यदि आप पैरामेडिकल कोर्स है, ठीक है, पैरामेडिकल से है तो यहाँ पे आपको अकेडमिक कोर्सेज पे जाना है। अकेडमिक कोर्सेज जाने के बाद यहाँ से आप जो है पैरामेडिकल का सारा चीज़ कर सकते हैं, basic registration and final registration. तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट का पता लग गया है, आपको एक दो वीक और वेट करना होगा for BSc nursing and paramedical application form के लिए। ओके, चलिए अब हमें नेक्स्ट बात करेंगे आपका application form fees है वो कितना लगने वाला है। यदि आप ओबीसी से हैं, यदि आप जनरल से हैं और यदि आप एससी एसटी से हैं तो कितना फॉर्म फीस आपका लगेगा, चलिए इसकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे फीस की बात करें तो ओबीसी, जनरल, एससी, एसटी सबका अलग-अलग फीस होता है, जिसमें हम ओबीसी की बात करें तो आपका दो हज़ार रुपये लगने वाला है। यूजी की बात, सॉरी यूआर कैटेगरी की बात करें या जनरल कैटेगरी की बात करें तो वहाँ पे भी आपका दो हज़ार रुपये लगने वाला है। एससी एसटी की बात करें तो वहाँ पे आपका सोलह सौ, सोलह सौ रुपये लगेगा। और यदि आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका सोलह सौ रुपये लगने वाला है। ठीक है, तो ये आपका application form fees हो गया कि इस तरह से आपका फीस है वो लगने वाला है। एग्जाम डेट आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि बीएससी नर्सिंग का एग्जाम डेट क्या है। तो बीएससी नर्सिंग की एग्जाम की डेट की बात करें तो ये सबको पता है कि आपका 8 जून को एग्जाम होने वाला है। यहाँ पे क्लियरली आपका अनाउंसमेंट हुआ था 8 जून 2024 को आपको बीएससी नर्सिंग का एग्जाम होगा। और पैरामेडिकल की बात करें तो पैरामेडिकल का आपका जो एग्जाम है वो यहाँ पे आप देख सकते हो एग्जाम होने वाला है 6 जुलाई को। ठीक है, तो ये चीज़ आप पहले ही आपको वीडियो में बता चुके हैं, तो एक बार आप फिर से देख लीजिए, ये आपकी एग्जाम डेट हो गया। अब ये सारी चीज़ें कंप्लीट होने के बाद उसके बाद हम बात करेंगे आप फॉर्म है वो किस तरह से फिल होता है, कितने स्टेप्स में कंप्लीट होगा। उसके बाद आपका मिनिमम कितना पेमेंट आपका फीस लगने वाला है for BSc nursing and paramedical course करने के लिए। यदि आप बीएससी नर्सिंग कोर्स करते हो तो आपका 4 साल का जो डिग्री कोर्सेज होता है उसमें कितना पेमेंट आपका फीस है वो लगने वाला है फॉर एम्स में। और यदि आप पैरामेडिकल का कोर्सेज कर रहे हो तो वहां पे आपका कितना पेमेंट लगता है पूरा कोर्स कंप्लीट करने में। ठीक है, तो उसकी हम बात कर लेते हैं। ओके, तो चलिए नीचे की ओर जैसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपका application form 2 स्टेप्स में कंप्लीट होता है, सभी स्टूडेंट्स को पता है। कौन कौन से वो दो स्टेप्स होते हैं। उसमें होता है आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन, पहला स्टेप होता है आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन और उसके बाद में दूसरा स्टेप्स होता है वो होता है फाइनल रजिस्ट्रेशन। तो दोनों स्टेप्स में आपका फॉर्म कंप्लीट होता है, जो लगभग डेढ़ महीने आपका फॉर्म है वो चलता है। ओके, डेढ़ महीने तक आपको फॉर्म फिल करना होता है, सारे स्टेप्स कंप्लीट होते हैं। जब आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद आप फाइनल रजिस्ट्रेशन की ओर जाते हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन किस तरह से होता है, उसके बाद फाइनल रजिस्ट्रेशन कैसे होता है for BSc nursing and paramedical courses के लिए। ओके, तो चलिए यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले बेसिक रजिस्ट्रेशन के लिए। तो बेसिक रजिस्ट्रेशन में आपको दो ही चीज़ें अपलोड करनी होती है, जिसमें आपका सबसे पहले आता है फ़ोटो अपलोड करना। ओके, और आपके जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन देने के बाद आपको फ़ोटो अपलोड करना होता है, उसके बाद आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना होता है। ऑनलाइन आपका जो है फॉर्म भरा जाता है, जिसमें आपका AIIMS exam dot A C official website होता है। उसके बाद जैसे ही आपका इमेज और सिग्नेचर अपलोड होता है, तो यदि आपका फोटो और सिग्नेचर सही होता है, ठीक है, वेरिफिकेशन होता है, तो उसके बाद ही आपका स्पेक्ट जो है आपका वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन है वो वैलिड माना जाएगा। यदि आपका वैलिड नहीं होता है, इमेज है वो सही से अपलोड नहीं होती है, या आप जो है सिग्नेचर सही से अपलोड नहीं कर पाते हो, तो वो आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन रिजेक्ट हो जाता है और फिर से आपको अपलोड करने के लिए सिग्नेचर और फोटो अपलोड करने के लिए आपको समय दिया जाता है। ओके, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले बेसिक रजिस्ट्रेशन करना होगा और बेसिक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद ही आप फाइनल रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। बेसिक रजिस्टर में आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन आता है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन आती है, उसके बाद आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होता है। फोटो और सिग्नेचर की भी हम बात करेंगे किस तरह से आपका फोटो होना चाहिए और किस तरह से आपके सिग्नेचर होने चाहिए, कितनी साइज में होने चाहिए, वो भी हम एक बार बात कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम फ़ोटो की बात करें तो देखो यहाँ पे एक चीज़, यहाँ पे देखो सारी चीज़ें मेंशन की गई है। यहाँ पे वाइट बैकग्राउंड आपका होना चाहिए, पीछे की ओर वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, क्लियर फेस आपका होना चाहिए, ठीक है। No parts of face cover, किस फेस है वो आपके किसी भी आ, कोई भी पार्ट है वो फेस से कवर नहीं होना चाहिए। उसके बाद गोगल्स मतलब आपका गोगल्स नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ें आपका फोटो में नहीं दिखना चाहिए। क्या क्या चीज़ मैंने बोला है, पीछे वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, क्लियर फेस होना चाहिए, उसके साथ ही साथ कोई भी फेस का कवर, कोई भी पार्ट है फेस का वो कवर नहीं होना चाहिए और आपको गूगल नहीं लगाना है। ओके, गूगल्स आपको नहीं करना है। नेक्स्ट हम बात करें सिग्नेचर, तो सिग्नेचर में आपका क्या होना चाहिए, वाइट पेपर होना चाहिए, वाइट में वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, क्लियरली आपका सिग्नेचर होना चाहिए, कोई भी ब्लर नहीं होना चाहिए। उसके साथ ही साथ आप ब्लैक पेन आपको यूज करना है, ठीक है। तीसरे में क्या होगा, थंब लगेगा, लेफ्ट थंब लगने वाला है जो आपके वाइट पेपर में होना चाहिए और वाइट पेपर आपका क्लियरली मेंशन होना चाहिए। तो ये तीन चीज़ें आपका लगने वाला है, क्या क्या, सबसे पहले फोटो, सिग्नेचर और लेफ्ट थंब। ओके, तो ये आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन में होता है। जब बेसिक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है, वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है। यदि आप वाइट बैकग्राउंड नहीं रखोगे तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। यदि कि फेस किसी से कवर्ड है, किसी भी आ, आ, कोई भी चीज़ से आपका कवर है तो वो भी रिजेक्ट हो जाएगा। ओके, उसके बाद ही बाद उसके बाद सिग्नेचर यदि आपने सही से अपलोड की नहीं किया तो वो भी आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये तीन चीज़ें हैं वो आपका वेरिफिकेशन में काम आती है। उसके बाद ही आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है। अब यहाँ पे हम दोबारा बात करेंगे आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन में क्या होता है, फाइनल रजिस्ट्रेशन में आपको क्या करना होता है। तो फाइनल रजिस्ट्रेशन में आपका क्या होता है, चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक रजिस्ट्रेशन वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन में आरएसयू कोड जनरेट करना होता है। उसके बाद में आपको चॉइस ऑफ सिटी, जहां आपको सेंटर चूज करना होता है। अभी पहले दो साल पहले होता था कि आपका दिल्ली में ही सेंटर दिया जाता था, लेकिन अभी ऑल इंडिया में आपको सेंटर दिए जाते हैं। ओके, उसके बाद payment of fees, fees payment करना होगा जो मैंने दो हज़ार रुपये बताया है जनरल के लिए, ओबीसी के लिए दो हज़ार, ईडब्ल्यूएस के लिए सोलह सौ, एस सी एस टी के लिए सोलह सौ, वो आपको फीस पेमेंट करना होगा और उसके बाद आपको एडमिट कार्ड का वेट करना है। ओके, तो इस तरह से आपका फॉर्म है वो फिल किया जाएगा, जिसमें आपको basic registration and final registration करना होगा। बेसिक रजिस्ट्रेशन में आपको सिग्नेचर, इमेज और उसके साथ ही साथ लेफ्ट थंब आपको अपलोडेड करने होंगे और बेसिक डिटेल होगी। तो ये चीज़ आपको सारी सब चीज़ें समझ में आ चुकी है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि आपका चार साल की डिग्री कोर्सेस में जितना भी आप बीएससी नर्सिंग कर रहे हो तो उसमें आपका टोटल फीस, आपका हॉस्टल चार्ज क्या होगा, आपका ट्यूशन फीस कितना होगा, आपका रजिस्ट्रेशन फीस कितना होगा, सभी चीज़ें हम बात करने वाले हैं। आप शौक होंगे कि कम रुपए में भी आप जो है बीएससी नर्सिंग का कोर्स है वो कंप्लीट करने वाले हो। ओके, तो यहाँ पे हम आपको देख रहे हैं फीस की बात करें तो रजिस्ट्रेशन फीस कितना होगा, उसके बाद बीएससी नर्सिंग और सभी कोर्सेज की यहाँ पे दे रखी है, तो हम ओनली बीएससी नर्सिंग का और पैरामेडिकल का यहाँ पे बात करने वाले। तो बीएससी रजिस्ट बीएससी नर्सिंग की बात करें तो चार साल का डिग्री कोर्सेज में आपका ओनली ऑन छः सौ रुपये आपका लगने वाला है। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फीस आपका कितना लगेगा, ओनली ऑन छः सौ रुपया। ओके, उसके बाद पोर्ट मनी की बात करें तो यहाँ पे नौ सौ साठ रुपये आपका लगेगा। उसके बाद हॉस्टल हॉस्टल रेंट की बात करें तो चार सौ अस्सी रुपये आपका लगने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे लगभग मान सकते हो छः सौ, नौ सौ, लगभग पंद्रह सौ और दो हज़ार के अप्रोक्स फीस हो गया। उसके बाद में आपका जो है हॉस्टल फीस की बात करें एक हज़ार जो है हॉस्टल सिक्योरिटी फीस आपका लगने वाला जो रिफंडेबल होता है। ओके, तो इतना ही पेमेंट आपका लगता है फॉर बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए। पैरामेडिकल की बात करें तो पैरामेडिकल में आपका जो कितना कोर्स देख सकते हो, यहाँ पे अलग अलग कोर्सेज का अलग अलग फीस लगता है। तो यहाँ पे आप सारे कोर्सेज के यहाँ पे देख सकते हो, तीन सौ रुपया किस कोर्स के लिए लग रहा है। सबसे ज़्यादा जो आपका महंगा फीस होता है, सबसे ज़्यादा फीस होती है वो किस किस कोर्स के लिए होती है, यहाँ पे आप देख सकते हो। इस कोर्स के लिए आप सबसे महंगा पैरामेडिकल, ओनली पैरामेडिकल की बात करें तो पैरामेडिकल में चार पांच कोर्स ऐसे हैं जिनमें सबसे ज़्यादा फीस लगती है। रेडियोथेरेपी टेक्नोलॉजी में आपका पचास हज़ार लगता है फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में भी पचास हज़ार, थर्ड ईयर में आपका पचास हज़ार। तो सबसे ज़्यादा फीस जो लगता है वो रेडियोथेरेपी में लगता है। उसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट टेक्नोलॉजी की बात करें तो उसमें तेरह हज़ार, उसके बाद बत्तीस हज़ार सात सौ और सेकंड ईयर में बत्तीस हज़ार सात सौ और उसके बाद थर्ड ईयर में भी बत्तीस हज़ार सात सौ, इतना आपका जो पेमेंट प्रोसेस है वो लगने वाला है। ओके, तो ये आपका रेडियोलॉजी में सबसे महंगा हो गया। बीएससी नर्सिंग में सबसे कम फीस आपका लगता है, लगभग दो हज़ार से तीन हज़ार आपका जो है लगता है। ओके, तो यहाँ पे हॉस्टल की बात की गई है, सारी चीज़ें यहाँ पे बताया गया है, हॉस्टल किस किस में अवेलेबल है किस में नहीं है, तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, तो आज इस वीडियो हमने सारी चीज़ें डिस्कस की है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट टेस्ट सीरीज के अलावा सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है for BSc nursing and paramedical courses के लिए। ओके, तो I hope ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आई होगी। फिर भी किसी स्टूडेंट्स को कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है तो वो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकता है। और यदि आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके कर लीजिए, क्योंकि इस साल आपको बहुत सारी अपडेट्स, बहुत सारे डाउट्स आपके इसी चैनल पे सॉल्व होने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।